Web navigation. Objectives.
Module six के इस हिस्से में आप सीखेंगे कि web navigation कैसे की जाती है, web पेज के अंदर बने हाइपरलिंक्स क्या होते हैं, बुकमार्क्स या फेवरेट्स कैसे बनाए जा सकते हैं, web पेज को सेव और प्रिंट करना भी सीखेंगे।
इंट्रोडक्शन।
एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को web navigation कहते हैं। आप जानते हैं कि जब हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो हमारा बुनियादी मकसद मुख्तलिफ़ सॉफ्टवेयर्स को ओपन करना और उनमें काम करना होता है। मसलन अगर हम टाइपिंग करना चाहते हैं तो उसका मतलूबा प्रोग्राम पहले ओपन करते हैं, फिर इसमें टाइपिंग करते हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर हम internet के ज़रिए मुख्तलिफ़ इंफॉर्मेशन को एक्सेस करना चाहते हैं तो पहले हम internet से कनेक्ट होते हैं और ब्राउज़र को स्टार्ट करते हैं, फिर इसमें यूआरएल के ज़रिए मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स को विज़िट करते हैं। आइए इस सेक्शन में ये सीखते हैं कि यूआरएल के ज़रिए मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स को कैसे विज़िट करते हैं।
Opening our website. इसका तरीका ये है कि पहले हमें उस वेबसाइट का यूआरएल मालूम होना चाहिए जिसको विज़िट करना है। याद रहे कि हम पिछले लेसन में बता चुके हैं कि किसी वेबसाइट के यूआरएल को ब्राउज़र के एड्रेस बार में टाइप करते हैं।
इस वक्त हमारे सामने ये internet एक्सप्लोरर 11 का ब्राउज़र ओपन है। हम इस ब्राउज़र के एड्रेस बार में ये यूआरएल टाइप करते हैं और फिर एंटर की को दबाते हैं। ये देखें, जब web पेज मुकम्मल तौर पर ओपन हो गया तो हमें ब्राउज़र में इस तरह से नज़र आ रहा है।
बैकवर्ड, फॉरवर्ड।
इस सेक्शन में हम ब्राउज़र में बैकवर्ड और फॉरवर्ड मूव करना सीखेंगे, लेकिन पहले हम एक मिसाल के ज़रिए ये सीखेंगे कि बैकवर्ड और फॉरवर्ड से क्या मुराद है। जब हम एक किताब को पढ़ते हैं और हम उसके अगले या पिछले सफ़ाहत पर बहुत आसानी से जा सकते हैं, इसके लिए हम इस किताब के सफ़ाहत को आगे या पीछे पलटते हैं। बिल्कुल उसी तरह हम एक ब्राउज़र में मुख्तलिफ़ साइट्स को विज़िट करते हैं तो हम अगली या पिछली वेबसाइट्स पर बैकवर्ड या फॉरवर्ड बटन के ज़रिए जा सकते हैं।
आइए अब हम ब्राउज़र में बैकवर्ड मूव करना सीखते हैं।
आपको इस वक्त internet एक्सप्लोरर का ब्राउज़र नज़र आ रहा है। आप देख रहे हैं कि एड्रेस बार के साथ बाईं तरफ बैक और फॉरवर्ड के बटन का कलर डिम है।
यानी अभी हम इनको इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि हमने अभी किसी वेबसाइट को विजिट नहीं किया।
ये बटन उस वक्त इस्तेमाल होंगे जब हम एक से ज़्यादा वेबसाइट्स को विज़िट करेंगे। लिहाजा आइए सबसे पहले हम Virtual University की वेबसाइट को ओपन करते हैं।
Virtual University की वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम एड्रेस बार में www.hec.gov.pk को टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं।
हमारे सामने हायर एजुकेशन कमीशन की वेबसाइट खुल गई है। अब हम यहाँ से जीमेल की वेबसाइट को ओपन करते हैं।
इसके लिए दोबारा एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करके एंटर को प्रेस करते हैं और ये देखें जीमेल की वेबसाइट ओपन हो गई है।
यानी हमने इस सेशन में Virtual University, HEC, फिर जीमेल की साइट्स को विज़िट किया है।
आप देख रहे हैं कि इस वक्त हमें जीमेल का web पेज नज़र आ रहा है। आप ये भी देख रहे हैं कि बैक का बटन अब नुमाया हो गया है, लेकिन फॉरवर्ड का बटन अभी भी डिम है।
फॉरवर्ड का बटन उस वक्त एक्सेस हो सकेगा जब हम बैक बटन को इस्तेमाल करेंगे। लिहाजा हम बैक बटन पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि हमें अब HEC का पेज नज़र आ रहा है, जिसको हमने जीमेल से पहले विजिट किया था। आपने ये भी नोट किया होगा कि अब फॉरवर्ड का बटन नुमाया हो गया है।
आइए अब फॉरवर्ड के बटन पर क्लिक करते हैं। ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें अगला पेज यानी gmail.com नज़र आ रहा है।
हमने फॉरवर्ड और बैक के बटन्स को इस्तेमाल तो कर लिया है। अब हम ये चाहते हैं कि यहाँ से हम डायरेक्ट Virtual University के पेज पर चले जाएं।
ऐसा करने के लिए हम एड्रेस बार में बने इस छोटे से एरो पर क्लिक करते हैं।
ये देखें, अब हमें इस लिस्ट में विजिट किए हुए पेजेस की लिस्ट नज़र आ रही है। हम यहाँ से डायरेक्ट किसी पेज पर जाने के लिए किसी URL पर क्लिक कर सकते हैं। इस वक्त हम Virtual University पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि अब हमें Virtual University का पेज नज़र आ रहा है। इसी तरह अब हम यहाँ से डायरेक्ट आखिरी विजिट किए हुए पेज जीमेल पर जाना चाहते हैं।
इसके लिए हम दोबारा इस एरो को क्लिक करते हैं, फिर इस लिस्ट में से gmail.com पर क्लिक करते हैं।
अब आपको स्क्रीन पर जीमेल का पेज नज़र आ रहा है।
आप फॉरवर्ड, बैक और होम पेज पर जाने के लिए व्यू मेन्यू की गो टू ऑप्शन भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
गो टू मेन्यू के लास्ट में आपको विजिटेड web पेजेस के नाम दिखाई दे रहे हैं। आप इनमें से किसी पर क्लिक करके मतलूबा web पेज पर डायरेक्ट भी जा सकते हैं।
इसके अलावा आप कीबोर्ड की Alt plus left arrow key को प्रेस करके बैक और कीबोर्ड की Alt plus right arrow key को प्रेस करके फॉरवर्ड में जा सकते हैं और होम पेज पर जाने के लिए Alt plus home की कीज़ को प्रेस करें।
हाइपरटेक्स्ट लिंक
हाइपरटेक्स्ट की टर्म को सबसे पहले टेड नेल्सन ने अपनी किताब में डिफाइन किया। इसके मुताबिक हाइपरटेक्स्ट एक नॉन सीक्वेंशियल राइटिंग है, यानी इसमें टेक्स्ट को एक सीक्वेंस या तरतीब से नहीं लिखा जाता, बल्कि इसमें इंफॉर्मेशन को एक नॉन सीक्वेंशियल ऑर्डर में प्रेजेंट किया जाता है। इसमें एक पेज दूसरे बहुत से पेजेस से कनेक्टेड होता है। इन नॉन सीक्वेंशियल पेजेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए लिंक्स क्रिएट किए जाते हैं।
लिंक्स एक पेज के word, पिक्चर या किसी भी ऑब्जेक्ट पर सिलेक्टेबल कनेक्शन होते हैं। जब इन पर माउस से क्लिक किया जाता है तो इस लिंक से कनेक्टेड पेज ओपन हो जाता है। ऐसे लिंक्स को हाइपरटेक्स्ट लिंक्स कहा जाता है।
यानी हाइपरटेक्स्ट लिंक्स किसी web पेज के ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिन पर क्लिक किया जाता है तो वो किसी और web पेज या वेबसाइट पर ले जाते हैं।
जब पिक्चर्स, ग्राफिक्स, ऑडियो और वीडियो वगैरह पर लिंक्स बनाए जाएं तो इसको हाइपरलिंक्स के अलावा हाइपर मीडिया लिंक्स भी कहा जाता है।
जब आप web पेजेस को विजिट करते हैं तो इनमें मुख्तलिफ़ किस्म के हाइपरलिंक्स बने होते हैं। बाज़ लिंक्स अंडरलाइन होते हैं, बाज़ का कलर डिफरेंट होता है।
इन लिंक्स में एक चीज़ कॉमन है, वो ये कि जब किसी लिंक पर माउस पॉइंटर को ले जाते हैं तो माउस पॉइंटर की शेप तब्दील हो जाती है।
आइए इसको एक मिसाल से सीखते हैं। आपको इस वक्त ये तीन पिक्चर्स नज़र आ रही हैं। आइए इन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इनमें से कौन सी पिक्चर हाइपरलिंक है।
ये देखें, जब हम माउस पॉइंटर को पहली पिक्चर पर ले गए हैं तो माउस पॉइंटर की शेप तब्दील नहीं हुई, यानी ये हाइपरलिंक नहीं है।
इसी तरह जब हम माउस पॉइंटर को दूसरी पिक्चर पर ले गए तो भी माउस पॉइंटर की शेप तब्दील नहीं हुई, यानी ये भी हाइपरलिंक नहीं है।
लेकिन आप देख रहे हैं कि जब हम माउस पॉइंटर को तीसरी पिक्चर पर ले गए हैं तो माउस पॉइंटर की शेप तब्दील हो गई है, यानी ये हाइपरलिंक है। इस पर क्लिक करने से एक और पेज ओपन हो गया है।
ज़्यादातर लिंक्स हमें किसी web पेज पर ले जाते हैं, ताहम बाज़ ऐसे लिंक्स भी होते हैं जिनको जब एक्टिवेट किया जाए तो वो किसी फ़ाइल को डाउनलोड करते हैं।
कुछ ऐसे लिंक्स भी होते हैं जिनको क्लिक करने से कोई मल्टीमीडिया फ़ाइल प्ले होती है, जिसमें ऑनलाइन म्यूज़िक, वीडियो वगैरह शामिल है।
किसी भी web पेज में तीन तरह के लिंक्स होते हैं, as text, as image maps, as picture.
Text पर लिंक दिखाने के लिए इनको हाईलाइट किया जाता है और इनका रंग भी मुख्तलिफ होता है। मसलन इस web पेज में ये टेक्स्ट लिंक्स हैं।
बाज़ औक़ात कोई पिक्चर भी लिंक के तौर पर इस्तेमाल होती है। मसलन इस web पेज में ये पिक्चर लिंक्स हैं। जब इन पर क्लिक किया जाएगा तो रेलेवेंट पेज ओपन होगा।
इमेज मैप एक सिंगल पिक्चर होती है, लेकिन इसमें एक से ज़्यादा लिंक्स बने होते हैं। इस पर क्लिक करके हम इस इमेज से कनेक्टेड मुख्तलिफ लिंक्स को ओपन कर सकते हैं।
जब हम ब्राउज़र में किसी लिंक को एक्टिवेट करते हैं तो इस लिंक से कनेक्टेड पेज ज़्यादातर इसी विंडो में ओपन होता है।
लेकिन ऐसा भी मुमकिन है कि किसी लिंक को एक नई विंडो में एक्टिवेट करें। आइए इसे सीखते हैं।
इस वक्त हमने ब्राउज़र में विकीपीडिया का पेज ओपन किया है। हम इसके फीचर कंटेंट से कनेक्टेड पेज को एक नई विंडो में ओपन करते हैं।
इसके लिए पहले हम माउस पॉइंटर को बाएं तरफ मौजूद फीचर कंटेंट के लिंक पर ले जाते हैं, फिर इस पर राइट क्लिक करते हैं।
अब हम ओपन इन न्यू विंडो पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि फीचर कंटेंट का पेज एक नई विंडो में ओपन हो गया है। इसके अलावा ये भी पता चल रहा है कि विकीपीडिया का मेन पेज भी ओपन है।
इसके अलावा अगर आप एक ही विंडो में इस लिंक को ओपन करना चाहते हैं तो इस लिंक पर राइट क्लिक करें और ओपन इन न्यू टैब की ऑप्शन पर क्लिक करें।
ये देखें, फीचर आर्टिकल का पेज पहले वाली टैब के साथ दूसरी टैब में ओपन हो गया है। इससे सेम विंडो ही में एक और टैब का इजाफा हो जाता है और नेविगेशन बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है, जैसा कि आप देख रहे हैं।
बुकमार्क।
जब हम किसी किताब को पढ़ते हैं और किसी ख़ास पेज को याद रखना हो तो उसके लिए हम उस पेज पर बुकमार्क लगाते हैं। इससे ये फ़ायदा होता है कि दूसरी दफ़ा उस पेज को देखने के लिए हमें पूरी किताब को नहीं खोलना पड़ता, बल्कि बुकमार्क के ज़रिए डायरेक्ट उस पेज पर चले जाते हैं। बिल्कुल उसी तरह जब हम internet को इस्तेमाल करते हैं और मुख्तलिफ़ वेबसाइट्स को विज़िट करते हैं तो बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो हमें पसंद आती हैं और हम उन वेबसाइट्स को विज़िट करना चाहते हैं। ऐसा करने के लिए किताब की बुकमार्क की तरह ब्राउज़र भी हमें ये सहूलत मुहैया करते हैं कि हम अपने पसंदीदा web पेजेस की लिस्ट का रिकॉर्ड रखें ताकि उन पेजेस को दोबारा ओपन करने में आसानी हो।
कुछ web ब्राउज़र्स में इनका नाम बुकमार्क्स है और कुछ में इनको फेवरेट्स कहा जाता है।
मसलन नेटस्केप और गूगल क्रोम के नेविगेटर में उनको बुक मार्क कहा जाता है और internet एक्सप्लोरर के ब्राउज़र में इनको फेवरेट्स कहा जाता है।
इस मॉड्यूल में हम इन web पेजेस के लिए फेवरेट्स की टर्म इस्तेमाल करेंगे। आइए सबसे पहले ये सीखते हैं कि किसी web पेज को फेवरेट्स की लिस्ट में कैसे ऐड करते हैं।
सबसे पहले हम ब्राउज़र को ओपन करते हैं, फिर इसमें उस पेज को ओपन करते हैं जिसको हमने फेवरेट बनाना है।
हम Virtual University की वेबसाइट को फेवरेट्स की लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं, लिहाजा पहले Virtual University की साइट को ब्राउज़र में ओपन करते हैं।
इसके बाद हम मेन्यू बार से फेवरेट्स को क्लिक करते हैं और हमारे सामने जो मेन्यू ओपन हुआ है उसमें ऐड टू फेवरेट्स पर क्लिक करते हैं।
अब हमें ये डायलॉग बॉक्स नज़र आ रहा है। हम इसमें नेम के बॉक्स में Virtual University of Pakistan में ऑफ पाकिस्तान को डिलीट करते हैं, यानी फेवरेट्स की लिस्ट में हम इसका नाम Virtual University रखना चाहते हैं।
इसके बाद हम ऐड के बटन को प्रेस करते हैं।
लीजिए, हमने फेवरेट्स की लिस्ट में एक वेबसाइट ऐड कर ली है। आइए अब हम ये देखते हैं कि क्या वाकई फेवरेट्स की लिस्ट में वेबसाइट ऐड हुई है या नहीं।
इसको चेक करने के लिए हम फेवरेट्स के मेन्यू को दोबारा ओपन करते हैं। इसके लास्ट में देखने से ये पता चल रहा है कि Virtual University की वेबसाइट फेवरेट्स की लिस्ट में ऐड हो गई है।
आइए हम ये देखते हैं कि अगर हम ब्राउज़र को क्लोज़ करके दोबारा ओपन करें तो फेवरेट्स की लिस्ट में ऐड की गई वेबसाइट्स सेव होती हैं या नहीं।
इसके लिए हम पहले ब्राउज़र को क्लोज़ करते हैं, फिर हम बताए गए तरीके के मुताबिक ब्राउज़र को दोबारा ओपन करते हैं।
फिर हम मेन्यू बार में से फेवरेट्स के मेन्यू को ओपन करते हैं।
आप देख रहे हैं कि इसमें Virtual University का web पेज सेव्ड है।
हमने फेवरेट्स की लिस्ट में web पेजेस ऐड करना तो सीख लिया है। आइए अब हम ये सीखते हैं कि फेवरेट्स की लिस्ट में web पेजेस की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाए तो इसको ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं।
इस सेक्शन में फेवरेट की लिस्ट को ऑर्गेनाइज करने के लिए हम फोल्डर क्रिएट करने का तरीका सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम फेवरेट्स के मेन्यू को ओपन करते हैं, फिर इसकी ऑप्शन ऑर्गेनाइज फेवरेट्स पर क्लिक करते हैं।
हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। इसमें नए फोल्डर को क्रिएट करने के लिए हम न्यू फोल्डर को क्लिक करते हैं।
ये देखें, न्यू फोल्डर के नाम से एक आइकॉन इस डायलॉग बॉक्स की मेन विंडो में फ़ौरन क्रिएट हो गया है। इसको आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी नाम दे सकते हैं। हम इसमें फोल्डर के नाम के लिए F V page list type करते हैं।
फिर हम एंटर की को प्रेस करते हैं। आप देख रहे हैं कि एफ वी पेज लिस्ट के नाम से एक फोल्डर क्रिएट हो गया है। आखिर में हम क्लोज के बटन पर क्लिक करते हैं।
लीजिए, हमने नया फोल्डर तो क्रिएट कर लिया है। आइए इसमें web पेजेस ऐड करना सीखते हैं। इस वक्त हमने yahoo.com का पेज ओपन किया हुआ है। इसको हम फेवरेट्स के एफ वी पेज लिस्ट के फोल्डर में सेव करना चाहते हैं।
ऐसा करने के लिए हम फेवरेट्स के मेन्यू को ओपन करते हैं। फिर इस मेन्यू की पहली ऑप्शन ऐड टू फेवरेट्स पर क्लिक करते हैं।
हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। इसमें नेम के साथ बने बॉक्स में जो web पेज ओपन है उसका नाम यानी याहू लिखा हुआ नजर आ रहा है।
इसके बाद हम क्रिएट इन की विंडो में एफ वी पेज लिस्ट के फोल्डर पर क्लिक करते हैं।
इसके बाद हम ऐड के बटन को क्लिक करते हैं। लीजिए, याहू का web पेज फेवरेट्स में ऐड हो गया है। इसको कंफर्म करने के लिए हम फेवरेट्स के मेन्यू को दोबारा खोलते हैं।
लेकिन ये क्या, याहू का पेज तो इस मेन्यू में कहीं नजर नहीं आ रहा है। अलबत्ता एफ वी पेज लिस्ट के फोल्डर के साथ एक एरो नजर आ रहा है। आइए इस पर माउस पॉइंटर लेकर जाते हैं।
जैसे ही हम माउस पॉइंटर को एफ वी पेज लिस्ट के फोल्डर पर ले गए हैं, आप देख रहे हैं कि इसके सब मेन्यू में याहू का शॉर्टकट आइकॉन नजर आ रहा है।
ये इस वजह से है क्योंकि हमने याहू को एफ वी पेज लिस्ट के फोल्डर में ऐड किया था, लिहाजा वो हमें अलहदा से नज़र नहीं आया। हम इसको क्लिक करके बहुत आसानी से इन web पेजेस को ओपन कर सकते हैं।
डिलीट फेवरेट्स।
जब हमें फेवरेट्स की लिस्ट में से कुछ web पेजेस की ज़रूरत नहीं रहती तो ऐसा भी मुमकिन है कि हम फालतू और गैर ज़रूरी फेवरेट्स और फोल्डर्स को जब चाहें डिलीट भी कर सकते हैं। आइए इसको सीखते हैं।
इस वक्त हमने internet एक्सप्लोरर के ब्राउज़र को ओपन किया हुआ है। इसमें हम पहले फेवरेट्स के मेन्यू को ओपन करते हैं और फिर इसमें ऑर्गेनाइज फेवरेट्स पर क्लिक करते हैं।
हमारे सामने ऑर्गेनाइज फेवरेट्स का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। हमें इसमें जो विंडो नज़र आ रही है, इसमें से हमने पहले वो पेज सेलेक्ट करना है जिसको डिलीट करना है। हम यहाँ से Virtual University को सिलेक्ट करते हैं।
इसके बाद इन चार बटन्स में से डिलीट के बटन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि vu का web पेज फेवरेट की लिस्ट में से डिलीट हो गया है और अब नज़र नहीं आ रहा।
इसी तरह हम web पेज को डिलीट करने के बाद एफ पेज लिस्ट को भी डिलीट कर सकते हैं। इसके लिए हम एफ पेज लिस्ट के फोल्डर को सिलेक्ट करते हैं।
फिर डिलीट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। हमें ये मैसेज नज़र आ रहा है। इसका मतलब है कि वाकई हम फेवरेट्स के फोल्डर और उसके अंदर सेव्ड web पेजेस को डिलीट करना चाहते हैं।
अब हम अगर डिलीट या येस के बटन को प्रेस कर दें तो फोल्डर डिलीट हो जाएगा, लेकिन फ़िलहाल हम इसको डिलीट नहीं करते। हम ऑर्गेनाइज फेवरेट्स के डायलॉग बॉक्स को क्लोज़ करने के लिए क्लोज़ के बटन को क्लिक करते हैं।
फेवरेट बार।
फेवरेट्स के साथ आप ज़बरदस्त काम ये कर सकते हैं कि अपने आम या बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले web पेजेस को मेन्यू बार के अलावा नई बार में देख सकते हैं, ताकि किसी भी वेबसाइट को बआसानी सिंगल क्लिक से ओपन कर सकें। ऐसी बार को फेवरेट बार कहते हैं, यानी आप अपने फेवरेट्स को अपने ब्राउज़र के टूल बार में दिखाने के लिए उनके शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हैं। इसका ये फ़ायदा होगा कि आप जैसे ही उन आइकॉन्स पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो web पेज फ़ौरन ओपन हो जाएगा। आइए इसे सीखते हैं।
आप फेवरेट web पेजेस के शॉर्टकट आइकॉन्स तमाम ब्राउज़र्स में क्रिएट कर सकते हैं। हम इस वक्त internet एक्सप्लोरर 11 के ब्राउज़र को इस्तेमाल करेंगे।
सबसे पहले हम फेवरेट बार को अपनी टूल बार में लाने के लिए व्यू पर क्लिक करते हैं।
अब अपने माउस पॉइंटर को टूल बार के ऊपर लाते हैं। अब जो लिस्ट ओपन हुई है उसमें से फेवरेट बार पर क्लिक करते हैं।
तो ये देखें, अब हमें टूल बार में फेवरेट बार भी नज़र आ रही है।
इस वक्त हमने Virtual University की वेबसाइट को ओपन किया हुआ है। आइए इसको लिंक्स के फेवरेट बार में ऐड करते हैं।
इस दफ़ा हम फेवरेट्स के मेन्यू को ओपन करते हैं, फिर इसमें ऐड टू फेवरेट बार की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
अब आप देख रहे हैं कि फेवरेट बार में vu के शॉर्टकट का भी इजाफा हो गया है, यानी हम vu की वेबसाइट को फेवरेट बार से भी ओपन कर सकते हैं।
हम फेवरेट्स की लिस्ट को ऑर्गेनाइज फोल्डर के डायलॉग बॉक्स में देखने के अलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि उन्हें ब्राउज़र की स्क्रीन में लेफ्ट साइड पर देख सकें। आइए इसे सीखते हैं।
इस वक्त आपके सामने फेवरेट्स का आइकॉन नज़र आ रहा है। आइए इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इसका क्या मतलब है।
ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें एक विंडो नज़र आ रही है। इसे एक्सप्लोरर बार कहते हैं।
इस वक्त एक्सप्लोरर बार की हेडिंग में ऐड टू फेवरेट्स लिखा हुआ है और नीचे फेवरेट्स की टैब में web पेजेस की लिस्ट नज़र आ रही है। हम यहाँ से भी फेवरेट web पेजेस को ऐड और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं।
लेकिन इससे पहले हम इस एक्सप्लोरर बार को मुस्तकिल तौर पर यहाँ सेट करते हैं। इसके लिए हम यहाँ इस आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो देखिए ये बार स्क्रीन के अंदर ही सेट हो गई है और स्क्रीन अब दो हिस्सों में तकसीम हो गई है।
दाएं हिस्से में वेबसाइट के कंटेंट नज़र आ रहे हैं, जबकि बाएं तरफ एक्सप्लोरर बार नज़र आ रही है। हम माउस एरो की मदद से इस स्क्रीन के एरिया को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं।
अगर हम यहाँ से किसी पेज के आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो वो पेज ओपन हो जाएगा। मसलन हम इस फोल्डर पर क्लिक करते हैं, फिर इसके बाद इस web पेज के आइकॉन पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि अब हमें उस web पेज के कंटेंट्स नज़र आ रहे हैं जिस पर हमने क्लिक किया था।
इस एक्सप्लोरर बार को क्लोज करने के लिए हम ऐड टू फेवरेट्स की हेडिंग्स के साथ बने क्रॉस के बटन पर क्लिक करते हैं।
डुप्लीकेटिंग web पेज डेटा।
इस सेक्शन में हम web पेजेस के टेक्स्ट, इमेज, डेटा वगैरह को डुप्लीकेट करना सीखते हैं। डुप्लीकेट का मतलब होता है किसी सेम इंफॉर्मेशन को एक से ज़्यादा जगह पर देखना। जिस तरह microsoft word में हम कॉपी और पेस्ट की ऑप्शन से एक इंफॉर्मेशन को एक से ज़्यादा जगहों पर देखते हैं, बिल्कुल उसी तरह हम web पेज के टेक्स्ट, डेटा, इमेज या यूआरएल को किसी भी प्रोग्राम मसलन word या exel में डुप्लीकेट कर सकते हैं।
सबसे पहले हम ये सीखते हैं कि अगर हमें web पेज का टेक्स्ट डाटा किसी और डॉक्यूमेंट में डुप्लीकेट करना हो तो वो कैसे करते हैं।
बाज़ औक़ात हम किसी टॉपिक के बारे में नोट्स बना रहे होते हैं या किसी टॉपिक को प्रेजेंट करने के लिए उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन ढूंढ रहे होते हैं।
अगर ये इंफॉर्मेशन हमें किसी web पेज में से मिल जाती है तो हम ये चाहते हैं कि हम इस इंफॉर्मेशन को web पेज से अपने डॉक्यूमेंट में कॉपी कर लें।
आइए इसका तरीका सीखते हैं।
इस वक्त हमें ये web पेज नज़र आ रहा है। हम इसके डेटा को कॉपी करके microsoft word में पेस्ट करना चाहते हैं।
इसका तरीका यह है कि सबसे पहले हम इस web पेज के टेक्स्ट डाटा को कॉपी करने के लिए माउस की मदद से इसे सिलेक्ट करते हैं।
फिर हम एडिट मेन्यू को ओपन करते हैं। इसमें से कॉपी की ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं। लीजिए, हमारा सिलेक्टेड टेक्स्ट क्लिपबोर्ड में सेव हो गया है।
इसके बाद हम टारगेट लोकेशन के बारे में बताते हैं, यानी हम ये बताते हैं कि इस डाटा को कहाँ डुप्लीकेट करना है। इसके लिए पहले हम microsoft word को ओपन करते हैं।
अब हमें word की स्क्रीन नज़र आ रही है। इसमें हम होम की टैब से पेस्ट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि web पेज का सिलेक्टेड डाटा microsoft word में कितनी आसानी से कॉपी हो गया है।
सेविंग web पेज इमेज। जिस तरह हमने web पेज के टेक्स्ट डेटा को एक जगह से दूसरी जगह कॉपी किया, बिल्कुल इसी तरह हम web पेजेस के इमेजेस को भी कॉपी और पेस्ट कर सकते हैं।
इसके लिए सबसे पहले हम अपने मतलूबा पेज को ओपन करते हैं। इसके बाद इस इमेज पर माउस से राइट क्लिक करते हैं जिसको कॉपी करना है और सब मेन्यू में से कॉपी की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
कॉपी की ऑप्शन पर क्लिक करने से सिलेक्टेड इमेज अब क्लिपबोर्ड में सेव हो गया है।
अब हमें पहले की तरह इस इमेज को डॉक्यूमेंट में पेस्ट करना है। इसके लिए हम फिर से पेस्ट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि हमने web पेज की इमेज को एक डॉक्यूमेंट में कॉपी और पेस्ट कर लिया है।
सेविंग एज ए फाइल। हमने एक web पेज के टेक्स्ट और इमेजेस को एक डॉक्यूमेंट में पेस्ट करना तो सीख लिया है। आइए अब हम ये देखते हैं कि किसी web पेज की ग्राफिक्स या इमेजेस को एक फ़ाइल की सूरत में कैसे सेव करते हैं।
इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम ब्राउज़र स्टार्ट करने के बाद अपने मतलूबा web पेज को ओपन करते हैं।
हम इस इमेज को फ़ाइल में सेव करना चाहते हैं। इसके लिए हम इस इमेज पर राइट क्लिक करते हैं।
हमारे सामने ये सब मेन्यू ओपन हो गया है। इसमें से हम सेव पिक्चर एज की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
अब हमें ये डायलॉग बॉक्स नज़र आ रहा है। यहाँ हम बाएं तरफ नेविगेशन पैन से इसको सेव करने की लोकेशन को सिलेक्ट करते हैं। इसके लिए हम पिक्चर्स के फोल्डर को सिलेक्ट कर रहे हैं।
अब फाइल नेम के सामने इसका नाम टाइप करते हैं। इसके बाद सेव एज टाइप के सामने जो फॉर्मेट सिलेक्टेड है, हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और फिर सेव के बटन को प्रेस कर देते हैं।
हमने ग्राफिक इमेज को सेव तो कर लिया है। अब हम इस फाइल को ओपन करके देखते हैं।
इसके लिए पहले हम पिक्चर फोल्डर को ओपन करते हैं।
इस फोल्डर में अपनी मतलूबा फाइल पर डबल क्लिक करते हैं तो ये देखें वही पिक्चर अब हमारे सामने ओपन हो गई है।
फाइल डाउनलोडिंग। इस सेक्शन में हम मुख्तलिफ़ फाइल्स को डाउनलोड करना सीखते हैं।
डाउनलोड से मुराद एक रिमोट कंप्यूटर के डाटा को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना है या internet के ज़रिए किसी फाइल को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना है।
आइए सबसे पहले किसी टेक्स्ट फाइल को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करना सीखते हैं। इसके लिए पहले हम इस वेबसाइट को ओपन करते हैं जिससे हमने फ़ाइल को डाउनलोड करना है।
वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम इस फाइल पर राइट क्लिक करते हैं जिसको हमने डाउनलोड करना है। हमें ये मेन्यू दिखाई दे रहा है।
इसमें से हम सेव टारगेट एज की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, जिससे हमारे सामने ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है।
हम इसमें से कोई फाइल नेम टाइप करते हैं। इसके बाद बाएं तरफ से डॉक्यूमेंट का फोल्डर सिलेक्ट करते हैं। फिर हम सेव के बटन पर क्लिक करते हैं। इस तरह से हम किसी ऑडियो या वीडियो फाइल को भी डाउनलोड कर सकते हैं।
Saving a complete web page. अगर आप किसी वेबसाइट को ऑफलाइन देखना चाहते हैं, यानी कि अगर आप internet से कनेक्टेड नहीं हैं और आप Virtual University की साइट देखना चाहते हैं, तो आपको Virtual University के web पेज को सेव करना होगा।
इसके लिए मेन्यू बार में फाइल पर क्लिक करें और फिर सेव एज पर क्लिक करें।
अब आप एक सेव web पेज का डायलॉग बॉक्स देख रहे हैं। इसमें फाइल नेम के सामने फाइल का नाम दें और जहां आप इस फाइल को सेव करना चाहते हैं इसका पाथ दें और अब सेव का बटन दबाएं।
यूं आपका पेज सेव हो गया। अब आप कभी भी इस पेज को देख सकते हैं।
प्रिंटिंग web पेज। आइए इस सेक्शन में हम web पेजेस को प्रिंट करना सीखते हैं। जब हम web पेजेस को प्रिंट करते हैं तो हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है। आइए पहले इनको डिस्कस करते हैं।
बाज़ web पेजेस ऐसे होते हैं जिनकी विड्थ एक सफ़े की विड्थ से ज़्यादा होती है।
ऐसे पेजेस को प्रिंट किया जाए तो पूरा web पेज प्रिंट नहीं होता।
इस तरह के web पेजेस को प्रिंट करने का तरीका ये है कि पहले इन web पेजेस को हम सेव करते हैं और फिर इनको प्रिंट करते हैं।
इसके अलावा सिंपल प्रिंटिंग में web पेजेस का colour data black and white नज़र आता है। इसकी वजह से इन पेजेस का मकसद वाज़ेह नहीं होता। उसका हल ये है कि इन web पेजेस का कलर प्रिंट लिया जाए।
आपको इस वक्त एक web पेज नज़र आ रहा है। आइए इसको प्रिंट करना सीखते हैं।
सबसे पहले हम फाइल मेन्यू को ओपन करते हैं और इसमें पेज सेटअप की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
ये देखें, हमारे सामने पेज सेटअप का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है। इसमें पहला सेक्शन पेपर ऑप्शन का है। हम पेज साइज़ की ड्रॉप डाउन लिस्ट को ओपन करके इस लिस्ट में से मतलूबा पेपर साइज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं।
इसमें पहले से ही लेटर साइज सिलेक्टेड है। हम इसी को सिलेक्ट रहने देते हैं।
इसके नीचे दो और ऑप्शंस हैं। इसमें हम web पेज को पोर्ट्रेट या लैंडस्केप स्टाइल में प्रिंट कर सकते हैं।
इसके दाएं तरफ मार्जिन्स के सेक्शन में हम पेज के right, left, top, bottom margins को सेट कर सकते हैं।
इसी डायलॉग बॉक्स से हम web पेजेस के हेडर और फुटर भी सेट कर सकते हैं। हेडर हमें web पेज के टॉप पर नज़र आता है और फुटर हमें हर पेज के बॉटम पर नज़र आता है।
हम web पेजेस के हेडर और फुटर में टाइटल, यूआरएल, पेज नंबर और डेट की ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं।
इसके नीचे चेंज फॉन्ट का बटन है, जिस पर क्लिक करके हम फॉन्ट, फॉन्ट स्टाइल, साइज़ और कलर को तब्दील कर सकते हैं। फ़िलहाल हम इसे कैंसिल करके ओके का बटन प्रेस करते हैं।
web पेज का डायरेक्ट प्रिंट लेने से पहले बेहतर है कि इनका प्रीव्यू कर लिया जाए।
प्रिंट प्रीव्यू की ऑप्शन से हम web पेज को प्रिंट करने से पहले देख सकते हैं कि वो पेज पर किस तरह से नज़र आएगा। आइए एक web पेज को प्रिंट प्रीव्यू मोड में देखना सीखते हैं।
इसका तरीका यह है कि पहले हम फाइल मेन्यू को ओपन करते हैं।
फिर इसमें प्रिंट प्रीव्यू की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। हमें web पेज अब प्रिंट प्रीव्यू मोड में नज़र आ रहा है। हम इस मोड में रहते हुए web पेज की प्रिंटिंग ऑप्शन में कोई तब्दीली नहीं कर सकते।
अलबत्ता टूल बार के ज़रिए यहाँ से प्रिंट का व्यू तब्दील करके देख सकते हैं कि प्रिंट किस तरह का आएगा।
इसके अलावा नीचे इन बटन्स के ज़रिए अगले या पिछले web पेजेस को देख सकते हैं।
प्रिंट प्रीव्यू से वापस नॉर्मल मोड में आने के लिए हम क्रॉस के बटन पर क्लिक करते हैं।
अब इस web पेज को प्रिंट करने के लिए पहले हम फाइल मेन्यू पर क्लिक करते हैं, फिर इसमें से प्रिंट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
सबसे पहले सिलेक्ट प्रिंटर का सेक्शन है। यहाँ हमें वो प्रिंटर नज़र आ रहा है जो हमारे कंप्यूटर से अटैच्ड है। हम इसी को सिलेक्टेड रहने देते हैं।
अगला सेक्शन इसमें पेज रेंज का है। इस वक्त इसमें ऑल की ऑप्शन मुंतखब है, यानी इस वक्त अगर प्रिंट लिया जाएगा तो तमाम पेजेस का प्रिंट निकलेगा।
पेज रेंज में अगली ऑप्शन सिलेक्टेड की है। इसकी मदद से हम web पेज के सिलेक्टेड पोर्शन को प्रिंट कर सकते हैं।
करंट पेज की ऑप्शन से सिर्फ वो पेज प्रिंट होता है जो उस वक्त स्क्रीन पर नज़र आ रहा होता है। ये ऑप्शन उस वक्त काम करती है जब web पेज में एक से ज़्यादा पेजेस हों।
हम पेजेस की ऑप्शन में कुछ ख़ास पेजेस को प्रिंट कर सकते हैं।
लेकिन हम सिर्फ पहले पेज को प्रिंट करना चाहते हैं, इसके लिए हम यहाँ बॉक्स में नंबर एक को टाइप करते हैं।
इसी डायलॉग बॉक्स में एक सेक्शन नंबर ऑफ कॉपीज़ का भी है। यहाँ से हम web पेजेस की एक से ज़्यादा कॉपीज़ प्रिंट कर सकते हैं।
नंबर ऑफ कॉपीज़ को हम अप और डाउन एरो को क्लिक करके डिफाइन कर सकते हैं।
लीजिए, अब हम web पेजेस का प्रिंट आउट लेने के लिए इसी डायलॉग बॉक्स में से प्रिंट की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं।
आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने प्रिंट पर क्लिक किया है, web पेज हमारे कंप्यूटर के साथ अटैच्ड प्रिंटर पर प्रिंट हो रहा है।
और ये उस web पेज के पहले पेज का प्रिंट आउट हमें मिल गया है।
समरी।
इस लेसन में आपने सीखा कि एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को web navigation कहते हैं। और आपने ये भी सीखा कि नेविगेशन कैसे होती है, यानी एक पेज से कैसे दूसरे पेज पर जाया जाता है। किसी web पेज को किस तरह बुकमार्क किया जाता है और फेवरेट्स को कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं। एक web पेज के टेक्स्ट, पिक्चर या पूरी वेबसाइट को सेव करने का तरीका भी सीखा।